स्वागत आप सभी का Suman shri एजुकेशन चैनल में। आज का जो टॉपिक है वो है राजस्थान के किले। इससे पहले हमने दुर्गों के बारे में, दुर्गों की विशेषताओं के बारे में हमने बात की थी, कितने प्रकार के दुर्ग होते हैं उनके बारे में हमने बात की थी, उन दुर्गों की क्या-क्या विशेषता हैं, कैसे ये जो दुर्ग है वो बनाए जाते थे, उनके बारे में भी हमने बात करी। और आज हम बात करने वाले हैं राजस्थान के किले, कुछ महत्वपूर्ण जो किले हैं उनके बारे में हम बात करेंगे। तो आइए शुरुआत करते हैं इस टॉपिक की। यहाँ पर हम सबसे पहले बात करने वाले हैं चित्तौड़ का किला। इसके वास्तविक नाम है चित्रकूट। दुर्गों का सिरमौर कहा जाता है। चित्तौड़ का जो किला है वो सभी दुर्गों का, यानी कि कहते हैं कि चित्तौड़ का जो दुर्ग है वो दुर्गों का सिरमौर है। क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा किला है, यानी कि राजस्थान के किलों में अगर हम बात करें तो क्षेत्रफल की दृष्टि से चित्तौड़ का जो किला है वो सबसे बड़ा है। साथ ही साथ इसे भारत का सबसे लंबा किला भी कहा जाता है। एग्जाम में इससे संबंधित जो प्रश्न है वो जो बनते हैं उनके बारे में मैं एक बार आपको बताऊं तो जैसे कि मान लीजिए किसी किले के बारे में हम जानकारी लेते हैं तो उसका जो वास्तविक नाम है वो किसी पहाड़ी पर अगर वो बना हुआ है तो वो इम्पोर्टेंट हो जाता है, और किसी नदी के किनारे पर है बना हुआ है तो वो जो नदियों के नाम है वो इम्पोर्टेंट है, और साथ ही साथ इसके निर्माताओं के बारे में अगर कोई बात संबंधित कोई जानकारी है तो वो इम्पोर्टेंट हो जाती है। यानी कि जनरली एग्जाम में जो किलों के बारे में संबंधित जो प्रश्न बनते हैं वो आठ से दस प्रश्न जो हैं वो इम्पोर्टेंट हो जाते हैं। तो यहाँ पर हम बात कर रहे हैं चित्तौड़ के किले के बारे में, और जैसा कि आप देख रहे हैं कि इसका जो वास्तविक नाम है वो चित्रकूट है। दुर्गों का ये सिरमौर कहला जा कहलाता है चित्तौड़ का दुर्ग। और राजस्थान के किलों में अगर क्षेत्रफल की दृष्टि से देखेंगे तो ये सबसे बड़ा किला है, साथ ही साथ भारत का सबसे लंबा किला कहा जाता है। अब नदियों की बात करें तो किस नदी के किनारे पर ये स्थित है, तो ये इंपॉर्टेंट हो गया कि गंभीरी और बैड़च नदी के संगम पर ये स्थित है। बहुत इंपॉर्टेंट है कि जो चित्तौड़ का किला है वो किन नदियों के संगम पर स्थित है, तो गंभीरी और बैड़च नदियों के संगम पर ये स्थित है। अब बात करें निर्माताओं के बारे में तो मौर्य वंशीय शासक है चित्रांगद मौर्य ने इसे सातवीं सदी में इसका जो निर्माण है वो करवाया है। ये इंपॉर्टेंट हो जाता है। आगे और जो जानकारी है वो हम ये ले लेते हैं कि चित्रांगद मौर्य ने अपने नाम पर इसका जो नाम है वो चित्रकूट रखा था, और इसी का नाम का जो अपभ्रंश आगे चल करके चित्तौड़ हो गया। तो ये इंपॉर्टेंट हो गया कि चित्रांगद मौर्य के द्वारा इसका जो नाम था वो चित्रकूट रखा और बाद में वही नाम जो है अपभ्रंश होकर के चित्तौड़ हो गया।
अगला जो इम्पोर्टेंट है वो है पठार, यानी कि अगर ये चित्तौड़ का किला बना हुआ है तो किस पठार पर स्थित है, तो उसका नाम है मेसा की पठार। उस पर ये किला जो है बना हुआ है, सुदृढ़ प्राचीर से ये घिरा हुआ है। इसके अंदर राजमहल है, कलात्मक मंदिर इसके अंदर आपको मिलेंगे, जलाशय इसके अंदर हैं। मेवाड़ के महाराणा कुंभा के द्वारा गढ़ में कई स्थलों का जीर्णोद्धार भी करवाया है। यानी मेवाड़ के जो महाराणा कुंभा थे उन्हों उनके समय में यहाँ पर काफ़ी सारे जो स्थल थे उनका उन्होंने मरम्मत करवाई, उनका जीर्णोद्धार करवाया और साथ ही साथ महाराणा कुंभा ने अपने राज्यकाल में करीब बत्तीस नए किलों का निर्माण करवाया, जो कुंभाकालीन भारतीय स्थापत्य कला का अद्भुत उदाहरण है। मेवाड़ की राजनीति का केंद्र जो है वो रहा है क्या? चित्तौड़। देखिए, एक जो इम्पोर्टेंट जानकारी है वो मैं आप तक पहुंचाना चाह रही हूँ कि आपको याद होगा कि तेरह सौ तीन में, चित्तौड़ की बात मैं बता रही हूँ कि तेरह सौ तीन में अलाउद्दीन खिलजी ने रावण, जो रावल है रतन सिंह जी को मारा और इस दुर्ग पर अधिकार कर लिया था और इस दुर्ग का नाम अपने पुत्र खिज्र खां को, जो इनका पुत्र था अलाउद्दीन खिलजी का, तो इस दुर्ग का नाम उन्होंने अपने पुत्र खिज्र खां को ये सौंप दिया और उसी के नाम पर इसका नाम रख दिया था खिजराबाद। तो ये एक इम्पोर्टेंट जानकारी है जो मैं आपको देना चाहती हूँ कि जब अलाउद्दीन खिलजी ने तेरह सौ तीन के अंदर इस पर अधिकार किया चित्तौड़ पर और इस दुर्ग को अपने पुत्र को सौंप दिया था, उसका जो पुत्र है उसका नाम था खिज्र खां और उस खिज्र खां के नाम पर ही इसका जो नाम था वो खिजराबाद रख दिया था। ये जो आप फोटो में देख रहे हो ये चित्तौड़ के किले का चित्र है और जिसका जो वास्तविक नाम है चित्रकूट है। दुर्गों का ये सिरमौर कहा जाता है। गंभीरी और बेड़च नदियों के संगम पर ये स्थित है। काफी सुदृढ़ जो किला है, चित्रांगद मौर्य ने सातवीं सदी में इसका निर्माण करवाया है। बाद में उन्हीं के नाम पर ये चित्रकूट और उसी का अपभ्रंश होकर के ये चित्तौड़ नाम पड़ता है। मेसा की पठार पर ये बना हुआ है, काफ़ी खूबसूरत ये किला है। तो आप फोटोग्राफ्स भी देखेंगे तो आपको ये याद रह जाएगा और यहीं से आप देख सकते हैं स्पष्ट रूप से आपको जो है विजय स्तंभ जो है दिखाई दे रहा है। दूसरे नंबर पर हम बात करेंगे विजय स्तंभ। इसका जो निर्माण है वो प्रारंभ होता है चौदह सौ चालीस से और बनकर के तैयार होता है और इसका जो निर्माण कार्य समाप्त होता है वो अड़तालीस में, यानी चौदह सौ अड़तालीस में। विजय स्तंभ आठ वर्षों में बनकर के तैयार हुआ, ये आप याद रखें। और कुंभा के द्वारा निर्मित है ये विजय स्तंभ।
इसका जो आकार है, किस ऊँचे चबूतरे पर यह बना है, कितना मंजिला है, उसके बारे में हम बात करते हैं कि सैतालीस फीट वर्गाकार है, दस फीट ऊँचे चबूतरे पर यह विजय स्तंभ जो है वो बना हुआ है। 122 फीट ऊँचा है और नौ मंजिला स्मारक है और अपनी कारीगरी का इसमें सुंदर जो उदाहरण है वो मिलता है। देखिए यहाँ पर हम इसकी जो फोटोग्राफ्स है वो भी देख लेते हैं ताकि आपको ये आसानी से याद हो जाए। चित्र में आप देख रहे हो विजय स्तंभ है जिसका कि निर्माण कार्य आरंभ होता है 1440 से और 48 में ये बनकर के समाप्त हो गया। यानी कि 1440 से इसका निर्माण कार्य आरंभ होता है और 1448 में इसका निर्माण कार्य जो था वो समाप्त हो गया, यानी आठ वर्षों में ये बनकर के तैयार हुआ। कुंभा के द्वारा निर्मित विजय स्तंभ है। अगर हम इसकी बात करें कि ये नीचे धरती से कितनी फुट ऊंचाई पर चबूतरे पर बना हुआ है, तो ये 10 फीट ऊँचे चबूतरे पर बना हुआ है। ये बहुत ज़रूरी है कि जब भी कोई स्थापत्य कला के बारे में हम पढ़ते हैं तो वो किस चबूतरे पर बना हुआ है, नीचे धरती पर बना हुआ है, कितने वर्गाकार फीट पर ये फैला हुआ है, कितनी मंजिला स्मारक जो है ये है, तो ये इम्पोर्टेंट हो जाता है। जैसा कि मैंने आपको बताया हुमायूं का जो मकबरा था वो बना हुआ था बाईस फीट ऊँचे चबूतरे पर। इसी तरह से ताजमहल बाईस फुट ऊँचे चबूतरे पर बना हुआ है। इसी तरह से अगर हम विजय स्तंभ की बात करेंगे तो ये दस फीट ऊँचे चबूतरे पर बना हुआ है। इसी तरह से सैंतालीस फीट वर्गाकार है इसका, यानी वर्गाकार का जो आकार है वर्ग की तरह ये बना हुआ है, ठीक है। 122 फीट ऊँचा है, नौ मंजिला स्मारक है। ये इंपॉर्टेंट है। ये वाली बात जो है मैं समझाने चाह रही थी आपको कि अगर आप इसकी जो मंजिलें हैं वो आप गिनेंगे तो ये नौ मंजिला है और 122 फीट ऊँचा है। अगर हम फीट की बात करें तो 122 फीट ऊँचा है और नीचे धरती से कितनी ऊंचाई पर यह बना है, बनाया गया है तो 10 फीट ऊँचे चबूतरे पर यह बनाया गया है। वर्ग के आकार का है, यानी वर्गाकार है कितना, सैंतालीस फीट। इसी बात को आप याद रखें और ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि कभी कोई स्मारक या स्थापत्य कला के बारे में हम पढ़ते हैं तो वो कितना मंजिला है, कितना वर्गाकार है, कितने आकार में वो फैला हुआ है, वो बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। साथ ही साथ इस पर बहुत सारी स्तंभ पर जो है प्रतिमाएँ उत्कीर्ण है। इसे भारतीय मूर्ति कला का शब्दकोश कहना उचित होगा। साथ ही साथ पुराविद हैं श्री आर सी अग्रवाल, उन्होंने विजय स्तंभ के शिल्पियों के नामों की सूची भी प्रकाशित की थी। और इसमें सबसे पहले मैं बात बता दूँ कि जो शिल्पी हैं जैसे जयिता है, उनके पुत्रों के नाम हैं जैसे कि नापा, पोमा, भूमि, पूजा, बलराज, इस तरह के जो नाम हैं जो जिन शिल्पियों ने इसमें बनाने में अपनी मेहनत की थी उनके नामों की जो सूची है वो इन सूचियों, उनकी जो सूचियों के जो नाम हैं वो इसमें मिलते हैं। यानी विजय स्तंभ के शिल्पियों के नामों की सूची जो प्रकाशित की थी वो आर सी अग्रवाल ने की थी।
पर्सी ब्राउन ये स्थापत्यविद हैं और इनकी मान्यता है कि मुस्लिम कारीगरों ने भारतीय स्थापत्य के पारंपरिक आकारों व स्थानीय रूपों को मिलाकर आवश्यकता अनुरूप संशोधन करके एक विशिष्ट स्थापत्य शैली का निर्माण किया, जिसे कहते हैं इंडो इस्लामिक शैली नाम दिया गया है। ऐसा कहने वाले कौन है? पर्सी ब्राउन, ये स्थापत्यविद हैं। आपको याद होगा जब हमने मुगल काल की स्थापत्य कला के बारे में पढ़ा था तो उसमें भी इनका एक कोटेशन था, वो मैंने आपको बताया था कि पर्सी ब्राउन ने ये माना था मुगल काल को कि भारतीय वास्तुकला का ग्रीष्मकाल माना है। यानी मुगल काल को क्या माना है? भारतीय वास्तुकला का ग्रीष्मकाल। ये पर्सी ब्राउन का था। यहाँ पर भी पर्सी ब्राउन मानते हैं कि मुस्लिम कारीगरों ने भारतीय स्थापत्य के जो पारंपरिक आकार थे और उसमें स्थानीय रूपों को मिलाया, आवश्यकता अनुसार उसमें संशोधन भी किया और एक विशिष्ट स्थापत्य शैली का निर्माण किया जिसको नाम दिया गया है इंडो इस्लामिक शैली। तो ये इंपॉर्टेंट है, आप इसे जरूर याद रखें। तीसरे नंबर पर बात करेंगे तारागढ़ का किला जो बूंदी का है और यह राजपूत और मुगल कला का समन्वय का सुंदर उदाहरण है। यानी कि ये जो तारागढ़ का जो किला है वो मुगल और राजपूत कला का सुंदर उदाहरण है। इसमें दोनों का समन्वय इसमें मिलता है। चौदहवीं शताब्दी में इसका जो निर्माण है राव बर सिंह के द्वारा हुआ है। दुर्ग के चारों ओर देखें तो सुदृढ़ जो दीवार है, दृढ़ दीवार का जो निर्माण है वो किया गया है। और अरावली पहाड़ी के उत्तर भाग में अगर देखें तो हाड़ा शासकों के कलात्मक जो महल हैं वो बने हुए हैं और ये जो महल हैं वो तारागढ़ दुर्ग नाम से जाने जाते हैं। ये महल ही क्या है, वो तारागढ़ दुर्ग नाम से जाने जाते हैं। तो ज़रूरी है कि कोई भी जब किला है तो उसमें कौन-कौन सी कला का या कौन-कौन सी स्थापत्य कला का जो समन्वय हुआ है, जैसे कि यहाँ पर मुगल और राजपूत समन्वय इस किले के अंदर देखने को मिलता है। साथ ही साथ इसका जो निर्माण है वह चौदहवीं शताब्दी में हुआ है, राव बर सिंह के द्वारा हुआ है। इसके चारों ओर देखें, इस दुर्ग के चारों ओर देखें तो दृढ़ दीवार का निर्माण है। साथ ही साथ हाड़ा शासकों के कलात्मक जो महल हैं वो भी इसमें बने हुए हैं। तारागढ़ का जो किला है उसके बारे में हम बात कर रहे थे कि यह किला जो है गिरी दुर्ग का उत्कृष्ट उदाहरण है। देखिए, इससे पहले का जो टॉपिक हमने पढ़ा था उसमें हमने दुर्गों के प्रकारों के बारे में भी बताया था कि कौटिल्य के अनुसार हमने दुर्गों की चार कोटियां हमने निर्धारित करी थी और शुक्र नीति के अनुसार नौ तरह के दुर्ग बताए गए थे। इसी तरह से हमने राजस्थान में दुर्गों के जो है प्रकार पढ़े थे, किस प्रकार से राजस्थान में किस प्रकार के जो दुर्ग हैं वो पाए जाते हैं। तो गिरी दुर्ग के बारे बारे में हमने पढ़ा था, किसी ऊँची पहाड़ी पर बनाया गया जो दुर्ग है, गिरी यानी किसी पर्वत पर, ऊँची पहाड़ी पर बनाया हुआ जो दुर्ग है वो गिरी दुर्ग की श्रेणी में आता है। जैसे तारागढ़ का है, रणथंभौर का दुर्ग, चित्तौड़ का दुर्ग है, जालोर का दुर्ग है। तो इसी तरह से जो तारागढ़ का जो किला बना हुआ है, तारागढ़ का जो दुर्ग है, वो भी गिरी दुर्ग का एक उत्कृष्ट उदाहरण है। और यह किला जैसा कि मैंने पहले भी बताया कि पर्वत की ऊँची चोटी पर यह बना है और अगर धरती से आकाश के तारे के समान ये दिखाई देने के कारण ही इसका जो नाम है वो तारागढ़ नाम पड़ गया और इसी नाम से ये प्रसिद्ध हो गया। किले के अंदर बने महल अपनी शिल्पकला और भित्ति चित्रों के कारण अद्वितीय है। इतिहासकार हैं कर्नल जेम्स टोड बूंदी के राजमहलों के सौंदर्य पर मुग्ध हो गए थे। ये जो कोटेशन है, ये जो कर्नल जेम्स टोड के बारे में मैंने आपको बात बताई, ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि कर्नल जेम्स टोड जो हैं वो बूंदी के राजमहलों के सौंदर्य पर मुग्ध हो गए थे और महाराव उम्मेद सिंह जी के शासनकाल में निर्मित है चित्रशाला, जो बूंदी चित्रशाला का उत्कृष्ट उदाहरण प्रस्तुत करती है। महाराव उम्मेद सिंह जी के शासनकाल में निर्मित चित्रशाला जो है वो बूंदी चित्र शैली का उत्कृष्ट उदाहरण प्रस्तुत करती है। यहाँ पर अगर और देखें तो छत्रशाल जो महल है, यंत्रशाला को सुंदर भित्ति चित्रों से सजाया गया है। बादल महल, अनिरुद्ध महल की चित्रशाला में भी चित्रित भित्ति चित्र राजस्थान की भित्ति चित्र परंपरा के सुंदर उदाहरण है। बूंदी जो दुर्ग है वो दिल्ली सल्तनत मुगल बादशाहों के द्वारा आक्रमण के कारण क्षति इसकी हुई थी, पर हाड़ा राजाओं ने हमेशा इसका कड़ा प्रतिरोध किया और इसकी रक्षा की थी। तो जो बूंदी का जो दुर्ग है वो दिल्ली सल्तनत है और मुगल बादशाह ने जब जब उस पर आक्रमण किया, इसे क्षति पहुंचाई, लेकिन हाड़ा शासकों ने हमेशा ही इसकी रक्षा की है। तो ये इम्पोर्टेंट है जिसके बारे में मैंने बात बताई। साथ ही साथ कर्नल जेम्स टोड जो बूंदी के राजमहलों के सौंदर्य पर मुग्ध थे, ये एक इम्पोर्टेंट बात है। साथ ही साथ चित्रशाला जो बनवाई गई थी महाराव उम्मेद सिंह जी के शासनकाल में ये बनवाई गई थी, ये भी एक इम्पोर्टेंट बात जो है आपके लिए होगी, तो इसे आप ज़रूर याद रखें। और इसका जो निर्माण है वो चौदहवीं शताब्दी में होता है राव बर सिंह के द्वारा, और यहाँ पर इनके महल हैं, ये इम्पोर्टेंट है। साथ ही साथ यह जो तारागढ़ का जो किला है वो राजपूत और मुगल कला के समन्वय का सुंदर उदाहरण है, ये इम्पोर्टेंट जो है माना जाता है। गिरी दुर्गों के श्रेणी में ये दुर्ग आता है, ये आप याद रखें, इम्पोर्टेंट है।
अब हम आगे बात करेंगे जालोर दुर्ग की, जो कि सुकड़ी नदी के किनारे पर इसका निर्माण हुआ है। जैसा स्टार्टिंग में जब हमने चित्तौड़ के किले के बारे में बात की थी, उसके बारे में जानकारी ली थी, तो वह किला जो है वो गंभीरी और बेड़च नदी के किनारे पर, उसके संगम पर ही वो बनाया गया है। इसी तरह से कोई भी किला जब किसी नदी के किनारे या किसी दो नदियों के संगम पर बना हुआ होता है तो वो इम्पोर्टेंट हो जाता है। साथ ही साथ जालोर का जो दुर्ग है वो किन नामों से प्रसिद्ध है, तो इसे स्वर्णगिरी, सोनलगढ़ या कनकाचल के नाम से जाना जाता है, ये इम्पोर्टेंट है। दसवीं सदी में इसका जो निर्माण करवाया था वो परमार राजा धारावर्ष और मुंजी के द्वारा करवाया गया था, लेकिन इस दुर्ग पर तेरहवीं सदी तक परमार राजाओं का अधिकार था। देखिए, ये जो टॉपिक है वो बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर आप राजस्थान की भर्ती से संबंधित कोई तैयारी कर रहे हो तो यह जो टॉपिक है वो बहुत इंपॉर्टेंट है। तो video को आप ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर करना ना भूलें, क्योंकि ये जो टॉपिक है वो आपके हर एग्जाम से संबंधित है और ये इम्पोर्टेंट रहेगा ये टॉपिक। और कुछ एक्स्ट्रा जो जानकारी है वो मैंने इसमें देने की कोशिश की है ताकि आप पर जो है आपके पास ज़्यादा से ज़्यादा जो जानकारी है वो पहुँचे। आगे हम बात करें तो इसमें दुर्ग के अंदर हिंदू और जैन जो देवालय हैं यानी मंदिर हैं और बुर्ज जो हैं बनाए गए हैं। पश्चिमी अरावली श्रृंखला की जो सोनगिरी पहाड़ी पर है और समुद्र तल से इसकी अगर हम ऊंचाई के बारे में बात करें और कितनी ये पहाड़ी जो है वो कितनी शीर्ष पर लंबा है, चौड़ा है, उसके बारे में हम बात करेंगे तो ये पश्चिमी अरावली श्रृंखला की सोनगिरी पहाड़ी पर है। समुद्र तल से करीब 2408 फीट की ऊंचाई पर यह स्थित है। जालोर का जो दुर्ग है वो सोनगिरी पहाड़ी पर समुद्र तल से अगर देखें तो 2408 फीट की ऊंचाई पर है, ये बना हुआ है। और पहाड़ी के शीर्ष पर यानी ऊंच ऊंचाई पर अगर हम देखें, यानी इसके माथे पर अगर हम देखेंगे तो ये 800 गज लंबा है, 400 गज चौड़ा समतल मैदान है। तीन दरवाजों को अगर हम पार करें तो चौथे दरवाजे से इसमें प्रवेश द्वार है और यह जो दुर्ग है जालोर का वो दिल्ली से गुजरात जाने वाले मार्ग पर स्थित है। देखिए, एक रोचक जो जानकारी है वो मैं आपको देना चाहती हूँ कि जब अलाउद्दीन खिलजी सोमनाथ पर आक्रमण करने के लिए दिल्ली से जब गुजरात जाने लगा तो जालोर का राजा है कान्हड़दे ने खिलजी की सेना को अपने राज्य से होकर जाने देने से मना कर दिया था। तो खिलजी ने उस समय अपना मार्ग तो बदल लिया, पर जब वो गुजरात की विजय करने के बाद जालोर पर उसने आक्रमण कर दिया और देखिए तेरह वर्ष तक जो थी इसकी घेराबंदी चली किले की और खिलजी उसे तोड़ नहीं सका था। और 1311 में कोई दहिया राजपूत की गद्दारी से इस किले का पतन हो गया था। किसका? जालोर के दुर्ग का। इसके बारे में मैं आपको बता रही थी। तो मैंने आपको क्या बताया कि जब हम किलों के बारे में पढ़ रहे थे कि कितने प्रकार के किले हैं तो राजस्थान में तो सभी प्रकार के जो किले हैं वो बने हुए हैं। जो किले बनाए जाते थे वो बहुत सुदृढ़ होते थे ताकि जब कोई आक्रमणकारी घेरा डालता था तो ज़रूरी नहीं होता था कि वो एक ही दिन में उसे जो है जीत पाए। कई बार जो घेराबंदी होती थी वो बहुत लंबी समय तक चलती थी, पाँच वर्ष तक, सात वर्ष तक या फिर तीन वर्ष तक का भी समय जो है उसमें लग जाता था। तो इस तरह से मैंने आपको बताया कि किले जब बनाए जाते थे तो सुरक्षा का विशेष ध्यान जो है रखा जाता था उस समय। और किलों के आसपास खाइयाँ बनाई जाती थी, उन्हें और ज़्यादा कठिन करने के लिए उसमें पानी भर दिया जाता था। कुछ जान, जो खतरनाक जानवर होते थे वो उस पानी में छोड़ दिया करते थे ताकि डायरेक्ट अगर कोई आक्रमणकारी उस किले को जीतना चाहे तो जीत ना सके। तो ये इम्पोर्टेंट है, जालोर के किले के बारे में ही हम बात कर रहे थे। और यह है जो किला है वो सोनगिरी पहाड़ी पर बना है और समुद्र तल से अगर इसकी ऊंचाई देखें तो 2408 है। अगर पहाड़ी के शीर्ष पर या इसके माथे पर अगर हम देखेंगे तो ये 800 गज लंबा है, यानी ऊपर से चौड़ा है और इसकी लंबाई है और चौड़ाई 400 गज है, यानी काफ़ी बड़ा जो है दुर्ग है ये। साथ ही साथ इसके बहुत सारे नाम हैं जिन नामों से ये प्रसिद्ध है। जालोर का जो दुर्ग है वो स्वर्णगिरी के नाम से, सोनलगढ़ और कनकाचल के नाम से भी प्रसिद्ध है। पश्चिमी राजस्थान में सोनगरा चौहानों के अतुल शौर्य हेतु ये प्रसिद्ध जालोर का दुर्ग है। देश में अपनी प्राचीनता और सुदृढ़ता के लिए प्रसिद्ध है। यहाँ पर संत मलिक शाह की दरगाह है, जल भंडार के लिए इसमें कुएँ जो है बने हुए हैं, कुंड बनाए गए हैं। तो इस तरह से जालोर के दुर्ग के बारे में हमने पढ़ा। और अब इसकी एक फ़ोटो जो है मेरे पास है वो हम देख लेते हैं। अगर आप देखेंगे तो आपको ये याद रह जाएगा। ये जो चित्र आप देख रहे हो ये जालोर के दुर्ग का चित्र है और सुकड़ी नदी के किनारे पर इसका जो निर्माण है वो हुआ है, जिसे स्वर्णगिरी, सोनलगढ़ और कनकाचल के नाम से इस किले को जाना जाता है। और दसवीं शताब्दी में इसका जो निर्माण था वो परमार राजा धारावर्ष और मुंज के द्वारा हुआ है, जबकि तेरहवीं सदी तक इस दुर्ग पर परमार राजाओं का अधिकार था। मैंने बताया सोनगिरी पहाड़ी पर ये समुद्र तल से ऊंचाई पर है, चौदह, चौबीस सौ आठ फीट की ऊंचाई पर है।
और आपको याद होगा कि अलाउद्दीन खिलजी जब आक्रमण करने दिल्ली से गुजरात जाने लगा था, यानी सोमनाथ पर जब वो आक्रमण करने के लिए जाने लगा, दिल्ली से गुजरात जाने लगा, तो जालोर के राजा जो थे कान्हड़दे, उन्होंने खिलजी की सेना को अपने राज्य से जाने के लिए मना कर दिया था। तो उस समय तो उसने अपना मार्ग बदल लिया था, लेकिन जब वो वहाँ पर गुजरात विजय करके आया तब उसने जालोर पर आक्रमण किया था और लास्ट में वो इसे जीत नहीं सका था, लेकिन उसने एक सरदार थे जिनको अपनी ओर मिलाया और उनकी गद्दारी की वजह से ही इस किले का पतन हो गया था। और इस किले के अंदर मलिक, जो संत मलिक शाह की दरगाह है, खूब सारे इसमें जल भंडार हैं, कुएँ हैं, कुंड भी इसके अंदर है। और ये जो दुर्ग है वो पश्चिमी राजस्थान में सोनगरा चौहानों के अतुल शौर्य के लिए प्रसिद्ध है और प्राचीनता और सुदृढ़ता के लिए प्रसिद्ध है। अब हम बात करें तो रणथंभौर के दुर्ग की हम बात करेंगे, जो कि सवाई माधोपुर से 9 किलोमीटर दूर है और अरावली पर्वत मालाओं से घिरा हुआ है। पर्वत दुर्ग है, वन दुर्ग भी है। और निर्माण की अगर हम बात करें तो चौहान वंशीय राजाओं ने निर्माण जो है करवाया है। करीब 600 वर्षों तक इस क्षेत्र पर उन्होंने एक छत्र राज्य भी किया है। और विषम आकार वाली सात पहाड़ियों से ये घिरा हुआ है रणथंभौर का दुर्ग। ऊंची पहाड़ी के शिखर पर रणथंभौर का अभेद्य दुर्ग जो है वो स्थित है। और दुर्ग का जो नाम है, पहले दुर्ग का जो नाम था वो रणथंभपुर है। तो पहले इसका जो नाम था वो रणथंभपुर है। ऊंची पहाड़ी के शिखर पर ये बना हुआ है, अभेद्य दुर्ग है। सात विषम आकार वाली जो पहाड़ियां हैं उनसे ये घिरा हुआ है, इम्पोर्टेंट है। और चौहान वंशीय राजाओं ने इसका निर्माण करा करवाया है। करीब 600 वर्षों तक उन्होंने यहाँ पर जो है शासन किया है। रणथंभौर के दुर्ग के बारे में कहा गया है कि शिव पिंड पर रखे हुए बिल्व पत्र की भांति पहाड़ी श्रृंखलाओं में घिरा रणथंभौर जो है देश का प्रसिद्ध दुर्ग है। अबुल फजल ने क्या कहा है इसके बारे में, ये जो कोटेशन है वो बहुत इंपॉर्टेंट है। और अगर आपको ये जानकारी अगर अच्छी लगे तो वीडियो को ज़रूर आप ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर ज़रूर करें। इन्होंने क्या कहा इस दुर्ग के बारे में कि अन्य सब दुर्ग नंगे हैं जबकि यह दुर्ग बख्तर बंद है। तो बहुत अच्छा जो कोटेशन है वो इस रणथंभौर के दुर्ग के बारे में अबुल फजल ने कहा है।
रणथंभौर दुर्ग जो है राणा हमीरदेव चौहान की शौर्य गाथा का साक्षी रहा है। 1301 में अलाउद्दीन खिलजी से युद्ध करते हुए अपनी शरण में आए हुए व्यक्ति की रक्षा के लिए उन्होंने बलिदान दे दिया राणा हमीरदेव चौहान ने। किले के अंदर और क्या-क्या चीज जो है देखने लायक है, तो देखिए 32 खंभों की छतरी है। पहले भी जब हमने एक टॉपिक के बारे में बात करी थी वहां पर भी मैंने आपको बताया था इसके बारे में। जोगी महल है, सुपारी महल इसके अंदर है, बादल महल है, भारत का प्रसिद्ध त्रिनेत्र गणेश जी का जो मंदिर है वो है, हमीर की कचहरी है इसके अंदर, हमीर महल है, लक्ष्मी नारायण का मंदिर है, जैन मंदिर इसके अंदर बने हुए हैं। तो बहुत इंपॉर्टेंट है रणथंभौर का जो दुर्ग है वो बहुत ही प्रसिद्ध है। और अबुल फजल का जो कोटेशन है जिसके बारे में मैंने आपको बताया कि अबुल फजल ने इस किले के बारे में कहा है कि सब दुर्ग नंगे हैं जबकि यह दुर्ग बख्तर बंद है। फोटोग्राफ्स देखेंगे, उनके चित्रों को अगर आप देखेंगे किलों को जो मैंने खुद ने खींची है, अगर आपको अच्छी लगे तो ज़रूर आप ज़्यादा से ज़्यादा जो है वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करना। देखिए ये जो चित्र आप देख रहे हो ये रणथंभौर के किले की है जो बाहर से है, यानी ये किला अगर हम देखेंगे तो आपको जल्दी से इसके अंदर जाने का जो दरवाज़ा है वो नहीं मिल पाएगा। और इस तरह से इसकी जो है बनावट है। एक दूसरी और फोटोग्राफ है, ये बाहर का है। जब हम किले में अंदर जब जाते हैं तब उसके जो दरवाजे हैं वो हमें मिलते हैं ये, और यहाँ पर हमेशा आपको भीड़ मिलेगी इस किले के अंदर। ये किले के अंदर जो दरवाजे हैं उसकी आप फोटो ये देख रहे हैं कि ये दरवाज़ा जिसमें से होकर के अंदर किले के अंदर प्रवेश किया जाता है, ये वो दरवाज़ा है। ये आप देखें लोगों की आवाजाही हमेशा यहाँ रहती है। एक बार पहले भी मैंने आपको इसकी फोटोग्राफ्स के बारे में बताया था। अगर मैं आपको जूम करके बताऊं तो ये बहुत ही खूबसूरत जो है किला है, बना हुआ है और इस तरह से सुदृढ़ जो किला है, काफ़ी प्राचीन किला, जैसा कि इसके बारे में अबुल फजल ने बहुत ही अच्छी एक कोटेशन कहा है, मैंने आपको पढ़ के बताया था। तो इस तरह से ये दरवाज़ा है, बड़ा कलात्मक ये दरवाज़ा है, लेकिन अभी इसके रख रखाव की वजह से आप देख सकते हैं कि इन किलों की जो स्थिति है वो कैसी है। तो इस तरह से ये किला है। साथ ही साथ एक फोटोग्राफ और जो है वो आप देखें, मैंने आपको पहले भी बताया था, ये बत्तीस खंभों की छतरी है जो कि इस किले के अंदर बनी हुई है। बड़ी खूबसूरत आकर्षक जो है ये छतरी है। ये आप देखें, इस छतरी का जो निर्माण है हमीर ने अपने पिता जैत्र सिंह के 32 वर्ष के शासनकाल की स्मृति में रणथंभौर में 32 खंभों की छतरी का निर्माण करवाया था और रणथंभौर की शाखा का जो अंतिम शासक है वो हमीर चौहान है। तो इस तरह से इन्होंने इस 32 खंभों की जो छतरी है उसका निर्माण करवाया है। इनके पिता जैत्र सिंह के 32 वर्ष शासन काल के हो गए थे, उसकी स्मृति में इन्होंने इस छतरियों का निर्माण करवाया। बड़ी खूबसूरत और कलात्मक ये छतरियाँ हैं। मैंने एक बार पहले भी आपको ये दिखाया था। ये देखिए, हमेशा यहाँ पर लोगों की जो आवाजाही है वो बनी रहती है, लोग आते रहते हैं, जाते रहते हैं। इस तरह से आप देखें कि ये जो किले हैं बहुत ही खूबसूरत बने हुए हैं। ये बाहर की दीवारों के जो चित्र है जिसे आप देख रहे हैं, रणथंभौर के किले के ये कुछ फोटोग्राफ्स थे जो मैंने आपको दिखाए। और इसीलिए अबुल फजल ने इस दुर्ग के बारे में ये कहा था कि अन्य सब दुर्ग जो है नंगे हैं, जबकि यह दुर्ग बख्तर बंद है। यानी कि यह जो दुर्ग है वो सात विषम पहाड़ियों के बीच में घिरा हुआ है। आप देखें, जल्दी से इसके अंदर जाने का जो रास्ता है वो आपको नहीं मिलेगा। निर्माण चौहान वंशीय राजाओं ने करवाया है और करीब इन्होंने 600 वर्षों तक यहाँ पर एक छत्र शासन भी किया है। तो इस तरह से ये ऊँची पहाड़ी के शिखर पर ये बना हुआ अभेद्य दुर्ग है। आज के इस टॉपिक में हमने राजस्थान के प्रमुख जो दुर्ग थे, जो टॉपिक में दिए हुए थे, उनके बारे में भी पढ़ा है और कुछ एक्स्ट्रा जो जानकारी है जो मेरे पास है वो मैंने आप तक पहुँचाने की कोशिश करी है ताकि आपको ज़्यादा से ज़्यादा जानकारी हासिल हो। अगर आप राजस्थान की भर्तियों से संबंधित तैयारी कर रहे हैं तो बहुत ज़रूरी है कि ये इम्पोर्टेंट जो टॉपिक है वो आप सब तक पहुंचाएँ। और video अगर अच्छी लगे तो ज़्यादा से ज़्यादा ज़रूर लाइक करें। जो नए विद्यार्थी हैं, जो पहली बार इस चैनल पर आए तो प्लीज़ आप चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, वीडियोस को लाइक लाइक ज़रूर करें। video देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।